देखिये सारों पर्थाम सबसे पहले इस पांटाल में ब्रादमान में जितने भी बुदुर्गर्ण मान्य मच्पर आशीर मेरी आदम ने पंच का वेटी मेरी आवाज को सरुण करती हुई गंगा जम्ना के जैसे पवित्र मेरी माता बहनाई नौजवान साथ्यों छोटे बड़े भाई बैर सर पत्त सबसे पहले सभी के सीचनों में आपके वेटी आपके छेत्र की बच्ची आपके आगन की बच्ची दाधा यादव की तरब से हाज चोड़कर प्यार भूई नमामी नमस्कार रामराम जी देखिये समय का भावा अगामी कलाकार खुम सुनाते हुए जा रहे भवानी साखी लेगन मैं ता आपके छेत्री वसे छोटी सी बात करूंगी आप सभी लोगों को पता होगा एक बार एहमत साब दाली युद्ध करता करता राजिस्धान की सीमाओं में प्रिवेश कर जाता है आज ऐसे प्रिवेश करता है तो महराजा सूरजमल को एक पत्र लिखता है और पत्र क्या लिखता है या तो तु मेरी गुलामी शुकार कर ले या फिर मुझसे युद्ध करने के लिए तयार हो जाओ आज जैसे ही महराजा सूरजमल महलों में उपस्तित नहीं है तो देखिए आज हमारे राजिस्थान की भरत कुछ लेंकि घीराना उस एहमद साब्दाली को एक जवाब दे रही है और भीया क्या लेकिन मुंबई वाले एक बड़ी प्यारी तर्ज निकाल रहे है और कौम सी आपकी परस जो परसेगा आपकी परस जो परसेगा वो सावन कैसा होगा अरे सावन जैसा भी हो मेरा साजन कैसा होगा यह तो कहरें मुंबई वाले लेकिन लिखा अरे देना धान देना धान सब शीमान बीरों का ये राजिस खान अरे देना धान सब शीमान बीरों का ये राजिस खान अरे हमद सावन जैसा भी हो अरे देना धान सब शीमान बीरों का ये राजिस खान और आनिया एहमद सावन निकाफ पे गयो अब दो कली कैसा होगा और इसी वीच यही कामरों पे शमाइद करते हैं मेरे घुरू जी घंशांत मतलौनी वाले जो की घुरू के साथ साथ में एक कभी भी हैं रचना ही करते हैं उनके लिए इक बार चाहूंगे जोड़ार दानियों बजा दीजिए कहां देना धान सब स्रीमान वीरों का ये राजिस खान और आने हमद सावन निकाफ पे गयो अब तो कल कैसा हो अगर रानी की सोरी का जवाब आप भी लोगे दिल तक हो जाएं तो सिर्फ ताल्यों का शिवाद अरे हमद सावन निकाफ गयो अब तो कल कैसा होगा अरे जिसकी रानी जिसकी की सोरी जिसकी रानी ऐसी है वो सूरज मल कैसा होगा कहाए बड़ाए शुन्दर हम छत्री रन से ना डरते तो अरे हम छत्री रन से ना डरते तो और लिखाए बड़ाए शुन्दर हम छत्री रन से ना डरते तो मान मान और सान पे मरते ना पर खीजा तो की सकती तेरी दिली भीजा सकी अरे आजकर जब जड़ी आमेंगे उनका बल कैसा होगा अरे ये अजकर जब जड़ी आमेंगे उनका बल कैसा होगा अरे आजकर जब जड़ी आमेंगे उनका बल कैसा होगा अरे आजकर जड़ी आमेंगे उनका बल कैसा होगा अरे जड़ी आमेंगे उनका बल कैसा होगा अरे जड़ी आमेंगे उनका बल कैसा होगा अरे जड़ी आमेंगे उनका बल कैसा होगा देखिए ये तुभी आप सुभी के समक्ष में एक मेरा खंडगी थी लेकिन कौर करिएगा मेरे प्रिशन की तरफ देखिए कमेकी वाले शुरंती बनाए रखें मेरा प्रिशन वही है जिसको के मंकल पहले दौर में छोड़ करके गई थी आज जैसे ही वो दुर्योधन रण भूमी में पड़ा प्राविल लाप करने लगता है अपनी पहली दसा को याद करोने लगता है लेकिन देखिएगा आज स्रीक्राशन ने कहा था पांड़ों से दुर्योधन से कहा था कि है दुर्योधन तो पांड़ों को आधार आज दे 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 लेकिन तूने मेरी एक नहीं मानी तुने मुझसे कहा था कि मैं पांड़ों को तो सुई की नौक के बरावर जमीन का टुकड़ा नहीं हुआ और आज यही दसा है कि तु रण भूमी में पड़ा हुआ है और सुनिएगा आज मों दुरियोधर विल्ला करार भीया किस प्रकार से बहुत अच्छे कहा आड़ यह उचे स्वई और डगिराए और यह पेज नहीं खाए और परेखे आवे और अरे यह शार जिनावर शार जिनावर जिन्देपे मुनाच नाच के आवे करतों और जिन्देगए कोई नाए मेरे कोई नाए मेरे पास तूट गई आसे पेडोले सोव भाईयाने सोव भाईयान मेते आज कोई मुख देनाए होच सो नेना की गुरु की सेवा वो ग्यान लडाई क्या दाने और जिसो नेना की गुरु की सेवा वो ग्यान लडाई क्या दाने और जिसो पीना फती बिवाई हो वो पीर मनाई क्या दाने लेकिन कहां मालम फत्रों धरम कमाई क्या दाने और बच्चे की ममता क्या होती है क्या दाने बच्चे की ममता क्या दाने सब्सक्राइब लेकिन उनके गाने में और मेरे गाने में अंतर देखना आपको अंतर क्या मिलता है आप सभी लोगों को पता होगा हमारे हिंदुस्तान में बेटियों को परायध हम बताए जाता है लेकिन एक पिता है जो अपनी बेटियों की साथी कर देता है जैसे साथी कर देता है तो आज आप सभी लोग पता होगा जब बेटी की साथी करती जाती है तो अंति पार उससे उसकी घर की धेली पुझवाई जाती है आज जैसे ही वो पिता और मातार उसका भाई उस बहन से घर की धेली पुजवाने लगते हैं तो आज वो बेटी फूट फूट करके रोने लगती है कहती है है पिता क्या तुने मुझे आज से पराया समझ लिया क्या मैं तेरे लिए कुछ भी नहीं रही है तो आज सुनिएगा वो बेटी गाने के माध हमसे बड़ाई शुन्दर कह रही है और भीया क्या मुंबाई वाले टर्ज लिकार रहे हैं और सुनना कौन सी यह चांदी की दीवान तोड़ी प्यारु भगा दिल तोड़ दिया आरे एक धनवान की बेटी ने हा आरे एक धनवान की बेटी ने निर धन का दामन जोड़ी चांदी की यह तो कहरे मुंबाई वाले सुनना गाना क्या कह रहा है आरे पूझते हरी गाना कह रहा है अरे क्या बाभुल मुझे छोड़ी रहे और ये बेटी मनाया थन होती है हम बेटी मनाया थन होती है कहके दिल मेरा दोड़ी रहे पूझते हरी ये बहारे खावी बड़ाए सुन्दर कहाए आजो बेटी पहला बतार पहला बतल अपने पिता को दे रही है और बचन में क्या कह रही है चनम लिया उसे बताल नहीं लगने दूघ ऑर ये भूकी टाथी हाँ भूकी टाथी रहे लूंगी तेरे दिल को नहीं दुखो ने दुखो ने दूगी और आजे पाबूल तेरी हाँ पाबुल तेरी मेरा पाबुल तेरी इस पाबुल तेरी को कभी नहीं छुकने अरे आँखों में आसु भर भर के क्यों अपना मुख मोर रहे और ये बेटी मराया और बेटी मराया धन होती है कहें के दिल मेरा पूल रहे पूझिके वरी और शुनेगा आजो बहन अपने भाई से कह रहे ये और सुना क्या आजे मत रो मेरे हां मत रो मेरे मत रो मेरे प्यारे भया मैं बहन का फर्चुन भाऊंगी और भाई तोज रक्षा पंधन को थाल सजा करे लाऊंगी आरे भाई तोज रक्षा पंधन को थाल सजा करे लाऊंगी आरे सुनी कलाई तेरी ना छोड़ूंगी माथे सिनके लगाऊंगी आरे तेरा मेरा मेरा तेरा तेरा मेरा पावन उर्सा गुल्या में बेजो रहे और ये पेटी मराया धन होती है कहे के दिल मेरा पोड़ रहे पूज पेहरी बहादे थाली और सुनेगा अंतिमबंद अगा निकलाकार बॉट टाइम वे तो वह जा रहे आज वो बेटी अपनी मा से कह रही है और अंतिमबंद में शुनना आरे मया की ममता मया की ममता मया की ममता क्या होती वो आज याद मुझे आती है और अरे मया की ममता क्या होती वो आज याद मुझे आती है मेरा बसपन पीता आज सज़न घरो जाती है और अरे मैरा बसपन पीता वो आज सजन घरो जाती है आज बिदा हो, हाँ आज बिदा हो, चलिए बिटिया, रोरो के फट पीछाती है आज ये कहे धन शामों, कहे धन शामों, कहे धन शामों, बचन बिटिया के दिल मेरा जब की छोर रहे और अगर ये गाना अब अभी लोग के दिल को छूपया हो, तो किर्प्या मेरे गुरूप के लिए जोरदार तालिया बजा दे, वो यहां पर उपस्कित है कहे धन शामों, बचन बिटिया के दिल मेरा जब की छोर रहे और ये बेटी मराया, ये बेटी मराया, धन होती है और इस है के दिल मेरा जब की छोर रहे